क्योंकि मैं एक ड्रॉपर रह चुका हूं तो मुझे फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस है कि ड्रॉप लेना, एक ड्रॉपर होना, एक साल दोबारा पढ़ाई करना और अपने दोस्तों को आगे निकलते हुए देखना, कॉलेजेस में जाना, कॉलेज लाइफ इंप्रूव करना, इंजॉय करना कैसा लगता है। तो एक वीडियो मैंने बनाई थी जो आपको ऊपर दिख जाएगी, जिसमें मैंने बोला था क्यों आपको ड्रॉप लेना चाहिए और अपने आप को एक और चांस देना चाहिए। इस वीडियो में मैं ये ट्राई करूंगा आपको समझाने की कि आपको ड्रॉप क्यों नहीं लेना चाहिए। आप दोनों वीडियो देखना और उसके हिसाब से डिसाइड करना कि क्या सही में ड्रॉप आपके लिए है या नहीं है। तो पहली पहली बात जो आपको देखनी है, कंसिडरेशन में लानी है, वो ये कि आपकी एज क्या है। अगर आप ऑलरेडी दो, तीन, चार बार ड्रॉप ले चुके हो, जो कि बहुत सारे कुछ लोगों ने मेरी वीडियोस में कमेंट किया था कि भैया मैंने तीन बार ड्रॉप लिया, मैं Neet चार बार दिया है, मेरे नंबर चार सौ, पाँच सौ आ रहे हैं, तो क्या आप अफोर्ड कर सकते हो एक बार और ड्रॉप लेना? देखो, आपकी will power बहुत स्ट्रांग है, आप बहुत करेजियस हो कि आप तीन चार बार ड्रॉप लेके एक और बार ड्रॉप ले रहे हो, लेकिन क्या आप सही में इंप्रूव कर रहे हो? क्योंकि अगर वो सेम गलतियां आप दोबारा दोहराए जा रहे हो, जैसे नेगेटिव मार्किंग हो जा रही है, तुक्के मार दे रहे हो, या बाहर बाहर का ज़्यादा पढ़ रहे हो, एनसीईआरटी बेस्ड कम पढ़ रहे हो, या अगर ऐसी ही गलतियां आप बार बार दोहरा रहे हो, तो क्या आपको दोबारा ड्रॉप लेना चाहिए? क्या ड्रॉप लेने से इंप्रूवमेंट आएगा? क्योंकि आपकी ज़िंदगी का एक साल जाएगा। दूसरी चीज़, क्या आप श्योर शॉट एमबीबीएस ही चाहते हो, आप डॉक्टर ही बनना चाहते हो? और डॉक्टर से मेरा मतलब है एमबीबीएस डॉक्टर, ठीक है। आयुर्वेद, फिजियोथेरेपिस्ट सब अपने आगे डॉक्टर लगाते हैं और सब कॉम्पिटेंट होते हैं, सब रिस्पेक्टेबल ब्रांचेस हैं। तो क्या आपको एमबीबीएस ही चूज करना है? क्योंकि अगर अगर आप ऑलरेडी अपना बेस्ट दे चुके हो और आपको लगता है कि इससे ज़्यादा यार इंप्रूव नहीं हो पाएगा, आपको अपनी औकात पता है, तो क्या एक और ड्रॉप लेना सेंसिबल काम होगा? क्योंकि आपके पेरेंट्स पे प्रेशर आएगा, आप पे प्रेशर आएगा जब लोग कहेंगे कि यार एक साल और वेस्ट जा रहा है, घर पे बैठा हुआ है, वही सेम पढ़ाई कर रहा है, साइकोलॉजिकल बहुत स्ट्रेस पड़ेगा। तो क्या ड्रॉप लेने से अच्छा ये नहीं है कि आप एमबीबीएस नहीं मिल रहा तो बीडीएस, आयुर्वेद, डेंटल ऐसी कुछ चीज़ ले लो, फिजियोथेरेपी, क्योंकि इन सब में भी आगे काफ़ी स्कोप है, ये भी आप कंसिडरेशन में ले सकते हो। तीसरी और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि ड्रॉप में आपका एक साल जाएगा, और अगर आप ऑलरेडी बहुत टाइम तीन चार बार ड्रॉप दे चुके हो तो आपके तीन चार साल चले गए जब आपने एमबीबीएस स्टार्ट भी नहीं किया है। और सिर्फ एमबीबीएस नहीं करना होता, एमबीबीएस जब आप करते हो साढ़े पाँच साल का, छः साल का, उसके बाद आप आगे नी next दोगे जो Neet पीजी की तरह आ चुका है, तीन साल का आप स्पेशलाइजेशन करोगे सर्जरी वगैरह के लिए, आगे MCH, MCA, super speciality, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ डॉक्टर लग गया नाम के आगे साढ़े पाँच साल पढ़ के तो लाइफ सेट है, वहां से तो जर्नी चालू हुई है, उसके बाद next आएगा Neet पीजी वगैरह, आपको सब कुछ पढ़ना है। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ छोटा सा ड्यूरेशन है साढ़े पाँच साल का, बहुत लंबा साइकिल है, और उस लंबे मैराथन की शुरुआत हो ही नहीं रही है आपसे, क्योंकि आप तीन चार बार ड्रॉप ले चुके हो। तो वहां टाइम वेस्ट करने से अच्छा क्या आप कोई और ब्रांच चूज करके अपनी पढ़ाई आगे नहीं कर सकते ताकि आप अपना टाइम बचा सको? ये सब बातें आपको याद रखनी है। और फाइनल बात ये है कि क्या आपको लगता है ड्रॉप लेके आप सिग्निफिकेंटली जंप मार पाओगे अपने करंट नंबर से आइडियल नंबर की तरफ? ये पूछो अपने आप से। अगर आपके अभी 500 नंबर आए हैं और आपको नहीं मिल पा रहा, आपको लग रहा है कि कॉलेज नहीं मिल पाएगा, कट ऑफ क्योंकि हर साल ऊपर जाती है, तो क्या आपको लगता है अगले साल आप इतनी सिग्निफिकेंट जंप मार पाओ कि बढ़ते हुए कट ऑफ से भी ऊपर जाओ और आइडियल कॉलेज भी मिल जाए? क्योंकि यार अगले साल अगर आपके इस साल 500 आए और अगले साल 530 नंबर आए, स्टिल आप कट ऑफ से रह गए तो आपको बहुत दुख होगा। तो ये सारी बातें याद रखनी है। मतलब अगर आपके ऊपर, आपको अपने ऊपर अगर सफिशिएंट बिलीफ है कि मैं कर सकता हूं तो डेफिनेटली ड्रॉप लो, नहीं तो रीथिंक करो कि क्या ड्रॉप ही एक सही मेथड है। क्योंकि बहुत लोगों के पास इतने रिसोर्सेज होते हैं कि वो प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में जा सके, तो जाओ भाई प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में, क्यों आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो, अपनी लाइफ का एक साल बर्बाद कर रहे हो? कुछ लोग फॉरेन जाते हैं, अब्रॉड जाते हैं एमबीबीएस के लिए, आप वो भी अच्छा एक ऑप्शन है, वहां भी जा सकते हो, कोई ऑप्शन खराब नहीं, आप एमबीबीएस छोड़ के फिजियोथेरेपी ले सकते हो। तो पूछो अपने आप से क्या ड्रॉप आपके लिए सही ऑप्शन है या नहीं है।